हाँ, तो अब आपकी रेगुलर क्लास होगी। थोड़ा सा बिजी था लेकिन अब कोई बिजी नहीं है, बिल्कुल फ्री हूँ। बहुत ही शानदार तरीके से मॉर्निंग में डेली चार बजे क्लास आएगी और दिन में मतलब तीन क्लास आपकी पक्की है। क्लास टेंथ वाले चैनल पर भी बहुत शानदार तरीके से मैंने मैथ्स के एक दो चैप्टर जो छोड़ रखे हैं वो भी स्टार्ट कर रहे हैं, तो अब बहुत अब लग जाना अपन को फुल। और आज की जो क्लास है इसमें भी मैंने कुछ एक, एक नया फॉर्मेशन स्टार्ट किया है कि अपने महादेव वर्मा वाला चैप्टर पढ़ा था, तो महादेव वर्मा के अंदर अपने गद्यांश पढ़ लिया, ठीक है। अब उस गद्यांश वाले चैप्टर के अंदर क्या करेंगे, जो भी गद्यांश का ये अपन से जो चैप्टर बाकी है अपने इलेवन, इलेवन से लेकर एटीन तक आई थिंक, इन सब चैप्टर में अपन पहले इसकी समरी पढ़ेंगे, सारांश पढ़ेंगे। सारांश क्यों पढ़ेंगे कि सारांश पढ़ने से सारे क्वेश्चन आंसर, जितने भी क्वेश्चन आंसर बनते हैं, क्योंकि पूरे चैप्टर का सारांश पढ़ लिया तो क्वेश्चन आंसर वाला पोर्शन आपका कवर हो जाएगा। पहले अपन सारांश पढ़ेंगे पूरे चैप्टर का, फिर उसके गद्यांश पढ़ेंगे जिनमें अपन प्रसंग, व्याख्या और जो स्पेशल विशेष जो लिखते हैं वो पढ़ेंगे, ठीक है। और फिर तीसरी जो क्लास होगी वो होगी अपने क्वेश्चन आंसर की, क्योंकि कितने क्वेश्चन आंसर बन सकते हैं उनके बाहर भी वो नहीं जाएगा, उनको ढंग से पढ़ लोगे उन क्वेश्चन आंसर के बाहर कुछ नहीं जाना, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आंसर होते हैं गाइडों वगैरह में, उनमें से मैं सेलेक्ट कर लूँगा, छांट लूँगा और फिर उनको कुछ मेरे शब्दों में ट्रांसलेशन करके उसको ठीक कर दूंगा। तो मतलब एक चैप्टर की तीन क्लास होगी या तीन वीडियोज़ होंगी, ये मान लीजिए। पहला सारांश का, सेकंड गद्यांश की व्याख्या का, तीसरा क्वेश्चन आंसर का, ठीक है। शानदार अपन पढ़ने वाले हैं। जैसे कि चैप्टर आरोह भाग सेकंड का अभी महादेव वर्मा का ही मिल जाएगा आपको। इस चैप्टर का नाम है अपने ट्वेल्व जो चैप्टर है जो उसका नाम है bazar darshan, ठीक है। bazar darshan जो लिखा है जैनेन्द्र कुमार जी ने, <clears throat> बहुत ही शानदार चैप्टर है, बहुत कुछ सिखाएगा और वाकई इस चैप्टर से आपको सीख लेनी है और अपने लाइफ में इस चैप्टर से सीख लेनी कि मैं कह रहा हूँ उतार लेना है इस चैप्टर को अपनी लाइफ के अंदर कि अपन कैसे मार्केट के रंग रूप देख के कैसे उसको मोहित हो जाते हैं और कैसे शॉपिंग जबकि जबकि अपन को चाहिए ही नहीं वो चीज़ खरीद के ले आते हैं। अपन को सपोज एक एग्जाम्पल इसमें बहुत आएंगे वैसे तो, लेकिन अपने ऊपर अपन ले लेते हैं कि अपन अपने पेरेंट्स, अगर हम जाते हैं कभी मम्मी पापा के साथ में जाते हैं या फिर अपन कहीं जाते हैं तो ये सोच के जाते हैं कि एक शर्ट लेके आना है या फिर एक टी शर्ट लेके आनी है, लेकिन वहाँ जैसे ही जाते हैं तो उसका जब वो चकाचौंध देखते हैं, एकदम लाइटिंग वाइटिंग म्यूज़िक और तरह तरह की सजावट, उस सजावट को देख के इतने अपन पागल हो जाते हैं कि वहाँ पर चार शर्ट उठा लाते हैं, कहीं से कुछ कुछ सामान ले लिया, कहीं पर कुछ ले लिया, कुछ बेकरी शॉप पे चले गए वहाँ से कुछ ले लिया, कुछ बुक्स ले ली, मतलब ज़बरदस्ती कोई ऐसी चीज़ें जिनकी हमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और अपन खरीद के ले आते हैं। फिर घर आके देखते हैं, फिर पछतावा होता है, बेफिजूल की खर्ची हो गई, फिजूल खर्ची हो गई, इतना पैसा लेके भी नहीं गए थे और पूरा वेस्ट हो गया जितना भी लेके गए थे। तो ये खूब सारी ऐसी बातें हैं जो हमें बचना चाहिए। इसमें एग्जाम्पल आएगा एक, अपन पढ़ेंगे, ठीक है। भगत जी करके नाम के एक व्यक्ति है, उनका एग्जाम्पल भी आएगा इसके अंदर। वो उनको सिर्फ नमक और जीरा लेना था, तो मार्केट में जाते हैं, मार्केट बहुत खतरनाक सजाया हुआ था, लेकिन वो सिर्फ परचूनी की दुकान पे जाते हैं जहाँ पर नमक और जीरा ऐसा सामान मिलता है। तुरंत बिल्कुल बीच बाजार से जाते हैं, चारों तरफ चकाचौंध होती, देख के देखते हैं जरूर हैं, लेकिन उसमें उलझते नहीं, सीधे निकल जाते हैं। तुरंत अपना जीरा और नमक लिया और वापस अपने घर पहुंच गए। तो वो चीज़ है, वो ही अपन को बहुत कुछ सिखाती है कि ऐसे माहौल में, क्योंकि खूब सारे गरीब लोग ऐसे होते हैं कि वो भी फंस जाते हैं उस जाल में, buy one get one two, buy one get one, ये सब सिस्टम है, बाई वन लो दो ले जाओ तीन ले जाओ, मतलब ये बहुत ज़्यादा ऐसे माहौल रहेगा जैसे अपन को सेल की तरह लगेगा। एक्चुअली बात ये होती है कि पहले से ही रेट बढ़ा के दे देते हैं अपन को कि कह दिया साहब चार हज़ार की शॉपिंग करिए आपको पाँच शर्ट मिल जाएंगे, एवरेज वही बैठना आठ सौ नौ सौ, या फिर ऐसे कह देंगे कि आपकी दस हज़ार की शॉपिंग पे पाँच हज़ार की ये चीज़ फ्री, तो वो दस हज़ार की एक्चुअल में होती भी नहीं है। तो ये सब उल्लू बनाने की बातें हैं, कोई भी घाटा खा के नुकसान करके बिजनेस नहीं कर सकता। तो इन सब से बचना है, बहुत कुछ अपन को चैप्टर सिखाएगा। बात करते हैं, लेखक जो है, राइटर है जैनेन्द्र कुमार जी, वो अपने एक दोस्त की कहानी शुरू करते हैं। एक बार लेखक के एक मित्र बाजार में मामूली चीज़ खरीदने गए, परंतु लौटे तो साथ में बहुत से बंडल ले आए। तो उन्होंने पूछा, यार आप तो थोड़े से सामान के लिए गए, इतना बड़ा बंडल कैसे उठा के ले आए? तो फिर वो कहते हैं कि नहीं नहीं मैं नहीं लेके आया, ये तो मेरी पत्नी साथ में गई थी, वो खरीद के ले आई। ठीक है, मतलब हर कोई पत्नी पर डाल देता है कि नहीं रे यार मैं कहाँ खरीदता हूँ, इसके कहने से ले लिया। तो लेखक बताता है कि सभी पुरुष इस मामले में पत्नी की ओट लेते हैं। ओट लेने का मतलब उसका एक बहाना नाम ले लेते हैं और बच जाते हैं। इसमें एक और तत्व ये भी है कि महिमा, एक, एक तत्व की महिमा सविशेष है, और वह है कि मनी बैग, अर्थात मनी बैग का मतलब पैसे की गर्मी, या ऐसे बोल सकते हैं पैसे की एनर्जी, ये भी है। ये भी जिसके पास होती है वो खरीद सकता है, वो शॉपिंग कर सकता है। पैसा पावर है, पैसा पावर है, ध्यान से समझना है, चैप्टर बड़ा शानदार है। पहले अपन पूरे चैप्टर का सारांश पढ़ रहे हैं। पैसा पावर है, लेकिन पैसा पावर कब है बताओ? किसी भी इंसान को आप पैसे से अंदाज़ा कब लगा सकते हो? उसके पहनावे से, उसके रहन सहन से, उसके घर से, उसके गाड़ी घोड़ों से, उसके कितनी सामान उसके पास में पड़ा है, उसे अपन अंदाज़ा लगा सकते हैं उसके पास में पैसा है। बाकी कोई बैंक बैलेंस से कोई पैसा नहीं देख सकता, कभी नहीं देख सकता, क्योंकि कोई किसी का किसका बैंक बैलेंस चेक कर पाएगा। लेकिन अगर किसी के पास में आलीशान बंगला है, उसके पास एक दो तीन गाड़ियाँ हैं, अच्छा खासा जो लाइफस्टाइल है उसकी, अच्छा रहन सहन है, अच्छी उठ बैठ है, अच्छा खाना पीना है, तो उससे अंदाज़ा लग सकता है कि पैसे वाला है। बाकी आप चाहे बैंक में दस लाख रुपये पड़े रहो, क्या मतलब उसका। तो यही चीज़ है कि जो पैसा है वो पावर है, परंतु बहुत बढ़िया चीज़ है, यहाँ से ध्यान रखना, क्वेश्चन आगे आएगा अपने। पैसा पावर है, परंतु इसे प्रदर्शित करने के लिए बैंक बैलेंस, मकान, कोठी आदि इकट्ठा किया जाता है। बिल्कुल, ये अगर हैं तो अपन कहते हैं कि पैसा पावर है। पैसे की परचेजिंग पावर, परचेजिंग का मतलब है क्रय शक्ति, खरीदना, कि आपने क्या क्या चीज़ें खरीद रखी है तभी तो पैसा है। अपने आप कहते हैं ना पैसा दिख जाता है, छुपा ही नहीं छुपता, आदमी की लाइफस्टाइल से पता चल जाता है। तो वही चीज़ है, परचेजिंग पावर का मतलब क्रय शक्ति, खरीदने की शक्ति कितनी है, उस पावर से पावर का रस मिलता है। मतलब परचेजिंग पावर की जो प्रयोग है, जो कितना पैसे पैसे को परचेजिंग पावर में बदल रहा है, वो ही पावर का एक रस मिलता है। उसीलिए कहते हैं ना पैसा पावर है। तो लोग बाजार की सजावट, यहाँ तक समझ में आ गई? पैसा पावर कब है ये किसी भी इंसान की परचेजिंग पावर से देखने से पता चलता है, ठीक। उसके बाद में अपन आते हैं थोड़ा सा नेगेटिव कि लोग कैसे उलझ जाते हैं। तो लोग जो हैं वो बाजार की सजावट को देख के, व्यापारियों के आग्रह आदि के कारण, व्यापारी कहते हैं ना आइए आइए इधर आइए, आप देखना कभी मार्केट में जाना, वो आपको कहेंगे अरे आइए भाई साहब आइए, तो क्या चाहिए क्या चाहिए बोलिए, हाँ अरे हम छोड़ देंगे आपको, बिल्कुल ये कर देंगे, हाँ बिल्कुल आपके घर तक पहुँचा देंगे, ऐसे बहुत सारे वो करेंगे। तो व्यापारी आग्रह का मतलब है बुलाएंगे आपको आदि के कारण फालतू सामान भी खरीद लेते हैं, उनके बहकावे में आ जाता है कि ये चीज़। अब आप, आप कभी देखना लेडीज़ कैसे उलझ जाती है शॉपिंग करने में, क्योंकि वो जैसे आएंगे तो कहेंगे मैम वो आपका तो कलर बहुत फेयर है, ऐसे कहेंगे आपका कलर बहुत फेयर है, आपको ये वाली साड़ी बहुत मस्त लगेगी, ये जमेगी देखना आप मैम ले लो, मतलब आप मस्त लगोगे। इतने में बस मैम तो कहते हैं ना खुश हो जाती है, और एक साड़ी लेनी थी पाँच उठा लाती है। तो ये सब क्या है कि ये आग्रह करने का तरीका है, लोग कैसे उलझें वो सब है। तो बाजार में जो आपकी प्रशंसा ज़्यादा कराएं कि आप तो बहुत खूबसूरत हो, आपको तो ये मस्त लगे, समझ जाना बस उसको बेचना है, उसके बहकावे में नहीं आना, क्योंकि अपन को पता है कि अपन कितने खूबसूरत हैं और क्या हमें जमेगा। तो ये सब बातें हैं कि व्यापारियों के आग्रह आदि पर अभी उलझ जाते हैं। फिर बाजार में सजे सामान का आकर्षण जो होता है उसे खरीदने का आमंत्रण देता है। वैसे वो सजावट को देख के, लाइटें वाइटें देख के उलझ जाता है, भले ही बाद में उसे पछताना ही क्यों ना पड़े। बाद में पछताएगा, हज़ार रुपये की शॉपिंग करनी थी, इतनी कैपेसिटी थी, पाँच हज़ार की शॉपिंग करके ले आई, चार हज़ार रुपये का कर्ज हो गया, या फिर चार हज़ार रुपये जो घर में थे वो खर्च हो गए। लेकिन लोग सही, अच्छा यहाँ तक अपने पढ़ लिया कि कैसे लोग उल्लू बन जाते हैं। लेकिन वापस एक चीज़ और है, जैसे अपन पढ़ेंगे इसके अंदर जो भगत जी वाली बात है, तो वहाँ यहाँ से शुरू होती है। लेकिन कुछ लोग हैं ना वो संयमी भी होते हैं, जैसे इस चैप्टर में भगत जी थे, ठीक है। कुछ लोग संयमी का मतलब है कंट्रोल करने वाले भी होते हैं, बहकावे में आते नहीं है, कंट्रोल करने वाले नहीं होते हैं, मतलब कंट्रोल करने वाले होते हैं, वे फिजूल सामान को फिजूल समझते हैं। वो कहते हैं नहीं यार मुझे क्या करना है इससे, ये सब फिजूल है, मुझे तो जो चाहिए मैं लेके चला जाऊंगा। फिजूल को फिजूल समझते हैं, फिजूल इन सेंस कोई भी सामान फिजूल नहीं होता। जैसे ये है पेन, तो ये पेन मेरे लिए काम काम का है, बाकी आप कहोगे कि मैं भी ये खरीद के लाऊंगा तो वो गलत है, क्योंकि अभी आप स्टूडेंट हैं तो अभी आपको दूसरा पेन लेना चाहिए जो आप समझते हो। लेकिन अभी आपके लिए ये सब फिजूल हो गया, क्योंकि आपके इसकी इनकी ज़रूरत नहीं है, समझ रहे हो। वही चीज़ है कि जिसको फिजूल, इसका मतलब है कि मुझे जिस चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है वो मेरे लिए फिजूल है। तो फिजूल सामान को फिजूल समझते हैं, वे पैसे को बहाते नहीं हैं और बुद्धिमान होते हैं। वह पैसे के जुड़ा होने पर खुद को गर्वीला महसूस करते हैं। जुड़ा होने का मतलब कि किसी के पास में दस दस बीस तीस लाख रुपए हैं तो अपने आप को थोड़ा गर्वीला महसूस करते हैं, यार पैसा है क्यों खर्च करें, ये चीज़ है, मतलब पैसे से वो जुड़े रहते हैं, जितनी ज़रूरत है उतना ही खर्च करते हैं। फिर जैसे कवि अपने एक दोस्त है मित्र के बारे में बताते हैं कि बाजार गए थे, परंतु शाम को जब आए तो खाली हाथ आए। एक दोस्त तो वो जो अपनी पत्नी का नाम ले रहे थे, बहुत ज़्यादा शॉपिंग करके ले आए। एक दोस्त और है, ये दूसरा दोस्त है, ये बाजार गए शॉपिंग करने के लिए, लेकिन वापस खाली हाथ लौट के आए। तो उन्होंने पूछा भाई ऐसा क्यों? क्यों तो हो सकता है उनको कोई समझ में नहीं आया होगा, जो चीज़ लेने गए थे वो नहीं मिली, वापस आ गए। इसका मतलब ये बहुत वाकई ईमानदार है, मतलब सॉरी बुद्धिमान है।
उनकी समझ में नहीं आया कि क्या लें। लेने से मना करता था परंतु लेने लेने का मन तो करता था परंतु अपनी चाह का पता नहीं रहा। समझ गए भाई, लेने का मन तो करा लेकिन देखा नहीं यार, लेकिन मैं तो ये सोच के आया ही नहीं था, मेरे को तो ये लेना ही नहीं था, मैं तो ये लेना नहीं चाह रहा था। तो फिर उन्होंने चाह तो थी लेने की, लेकिन फिर मना कर दिया कि नहीं यार मुझे ये लेना ही नहीं है तो मैं क्यों लूँ। समझ गए, वस्तुतः चाह की पूर्ति करने में परिणाम अच्छा नहीं रहता है। समझ में आ गई, मन था, चाह तो थी ले लूँ, अरे यार, लेकिन फिर सोचा कि ये जो मन है ना कभी ज़्यादा उतावला होता है, इसकी हर बात नहीं माननी चाहिए। कभी कभी इस मन को मना कर दो कि नहीं रहने दे दो, मुझे नहीं चाहिए, जिसको मुझे लेना था बस मैं वो लेके वापस निकलूँ, ये चीज़ है। एक्चुअल बाजार की एक जादू होता है, बिल्कुल सही, बाजार एक जादू है और ये जादू आंख के लिए आकर्षण का काम करता है। आंखों को जो अच्छा लगता है कि वो वाह कितना अच्छा लग रहा है। आप कभी देखना खूब सारे चीज कपड़े ऐसे होते हैं जो लाइट में चमकते हैं और जैसे ही दुकान से बाहर लाके आप देखोगे बिल्कुल डिफरेंट नजर आएंगे। तो ये जो चकाचौंध इसमें अपनी एक जादू है जो अपनी आंखों के लिए बड़ा जादू का काम करता है, आकर्षण का, अट्रैक्शन का काम करता है, ठीक है। परंतु उस जादू भी एक मर्यादा है, ऐसा नहीं कि आप बोले जाओ बस ये भी अच्छा लग रहा है, ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ, भाई पैसा भी तो चाहिए, आगे और भी तो खर्चे हैं, ठीक है। तो जब जेब भरी हो ना तब मन खाली हो, ध्यान रखना ये जादू है ना, ये जो जादू है ये है कि मर्यादा तक है। कैसे कि ये कब काम करता है जादू, कि जब जेब तो भरी हो, समझ गए, जेब भरी हो और मन हो खाली, तब आपका ज़बरदस्ती जादू चलेगा, समझ गए। तब कोई टेंशन भी नहीं, खरीद भी लेना चाहिए क्योंकि पैसा अच्छा है और मन है, चीज़ें ले लो, पैसा है। तो ध्यान रखना ये जो जादू है इसकी भी एक मर्यादा है। लेकिन ये जादू कब चलता है, जब जेब सॉरी जेब तो भरी हो, मतलब जेब गर्म हो और मन हो खाली, मन खाली हो कि हाँ ये भी ले लो तो मन भर जाए और जेब फुल, क्या टेंशन है। तो ऐसी दशा में जादू खूब चलता है, खूब जादू चलता है ये वाला जादू। रोक, अब इस जादू को कैसे रोकें, तो इस जादू, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा अभी आगे, अपन देखें क्वेश्चन आंसर वाले क्लास में कि जादू को कैसे रोका जाए। तो इस जादू को रोकने का एक ही उपाय है कि मन खाली नहीं होना चाहिए। बिल्कुल सही है, जादू कैसे रुकेगा, अगर आपका मन खाली है कि ये भी ले लो, मन कर रहा है वो भी ले लो, लेकिन मन जब भरा हुआ है कि नहीं यार क्या करना है मेरे पास, वो चल जाएगा। इसलिए एक ही ऑप्शन है, अगर आपको इस फिजूल खर्ची को रोकना है या इस जादू से बचना है तो मन भरा होना चाहिए, ठीक है। मन लक्ष्य में भरा होना चाहिए, तब बाजार बिल्कुल भी घाव नहीं देगा, वरना बड़े गहरे और जख्मी आपके घाव देगा वो, ठीक है, बल्कि कुछ आनंद ही देगा। अगर ऐसा है तो आपको घाव नहीं देगा, मन भरा हुआ है तो घाव नहीं देगा, बल्कि आपको तो कुछ अच्छा आनंद ही देगा। एक मज़ा आता है ना कि यार मुझे हज़ार रुपये की शॉपिंग करने गए थे, नौ सौ में काम हो गया, खुशी मिलती है, सौ की सेविंग हो गई, वही चीज़ मिल गई जो मुझे लाना था, ठीक है। हालांकि ज़्यादा सस्ते के चक्कर में नहीं रहना, लेकिन एक बात बता रहा हूँ, तो मतलब वो आपको आनंद ही देगा।
बाजार की असली कृतज्ञता ये है, मतलब आप बाजार की असली कहानी, इसको आप कहानी कह सकते हो। बाजार की असली कहानी ये है कि आवश्यकता के समय काम आना, रियलिटी है। भाई मार्केट अपन को कब अच्छा लगता है, मार्केट की क्या नीड है अपन को, कि जो मुझे जो चीज़ चाहिए उस टाइम वो मिल जाए। जैसे आप स्टडी कर रहे हो, आपको नोटबुक भर गई, आपकी नोटबुक की जरूरत है, तो मार्केट गए, नोटबुक लेके आ गए। अब आप मार्केट जा रहे हो तो आप वो उस पानी पुचके खा रहे हो, पतासी खा रहे हो, कभी कुछ कर रहे हो, कभी पेन ले रहे हो, जबकि एक पेन आपके पास ऑलरेडी पड़ा है, वो बीस वाला पेन दे, दस वाला, ये ये सब फिजूल खर्ची है। जब अपना काम चल रहा है तो फिर बस ठीक है। तो आवश्यकता के समय काम आना, मन में सब चीज़ें खरीदने का विचार आता है, परंतु जादू के उतरते ही, वो तो जब जादू था ना तब मन करता है। अभी दिवाली पे लोग क्यों लाइटें वाइटें लगाते हैं, क्यों इतना वो अनाउंस करते रहते हैं, तो ये जादू जैसे ही जादू उतरता है तब पता चलता है कि ये चीज़ें तो आराम के स्थान पर आलस्य बढ़ाएंगी। ये भी देखना, खूब सारे लोग हैं कि एक बड़ा सा टीवी ले आते हैं और मस्त बैठ के देखेंगे। अब उस टीवी को देखने की प्रॉब्लम ये हो गई कि अपना काम छोड़ दिया, काम धंधा छोड़ दिया और बड़ा सा टीवी देख के उस लालच में आ गए, तीन चार घंटे मस्त मूवी देख रहे हैं, जबकि क्या ज़रूरत है, वो तो कब देखे जाते हैं जब आप फ्री रहते हो। तो उल्टा जो आपने सोचा था कि टाइम पास होगा, उल्टा आपका आलस्य बढ़ गया। ऐश आराम ज़्यादा नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो इससे और इससे अकड़ भी बढ़ती है कि मेरे पास टीवी है, मेरे पास ये है, मेरे पास वो है, तो इससे अभिमान भी बढ़ता है और संसार की जो जकड़ है वो भी बढ़ती है। आप जहाँ संसार में उलझ जाते हो वो जकड़ बढ़ती है और इंसान का थोड़ा अभिमान भी बढ़ता है। तो थोड़ा कंट्रोल अपने ऊपर रहना चाहिए, जादू कभी नहीं चढ़ना चाहिए। फिर लोभ का जीतना ये नहीं है कि जहाँ लोभ होता है यानी मन में, वहाँ नकार हो, ये तो लोभ ही जीत आदमी की हार है। ध्यान समझना, लोभ का मतलब लालच बोल दो चाहे, तो लालच को जीत जो लेता है, इसे ऐसा नहीं कि जो लालच को जीत लेता है उसका ये नहीं है कि जहाँ लालच होता है यानी मन में वहाँ नकार हो, ऐसा नहीं कि भाई लालच है वहाँ हम नहीं जाएंगे, ऐसा कोई बात नहीं है। लेकिन ये तो लोभ ही, लोभ की ही जीत है, आदमी की हार है, ठीक है। कौन? मार्केट। मार्केट कब कब अपन उस लोभ लालच में जब फंस जाते हैं तो लोभ जीत जाता है, इंसान हार जाता है। क्यों? क्योंकि जरूरत नहीं थी उतनी सारी शॉपिंग करके ले आया, ठीक है। अब इसके अंदर एक नई चीज़ और आएगी इस चैप्टर में, वो एक तो बंद मन। बंद मन मतलब मन भरा हुआ, बिल्कुल मन बंद है कि नहीं, मैं किसी को उलझा नहीं आऊँगा। बंद मन का अर्थ है शून्य हो जाना, शून्य बिल्कुल नहीं भाई, चुपचाप चल रहा अपना शून्य की मुझे कुछ नहीं चाहिए, शून्य हो जाना। लेकिन एक चीज़ और है, शून्य होने का अधिकार केवल परमात्मा को है। इंसान कैसे शून्य हो सकता है? परमात्मा है वो शून्य है, ठीक है, क्योंकि वो आपको पता परमात्मा है, तो मनुष्य तो अपूर्ण है, मनुष्य कंप्लीट थोड़ी है, इनकम्प्लीट है, मतलब अपूर्ण है, अपन कंप्लीट नहीं है। जो कंप्लीट है वो वो शून्य हो सकता है, तो अपन तो अपूर्ण है, इससे उसका मन इच्छाओं से शून्य नहीं हो सकता। अपन कभी भी ये नहीं हो सकता कि मेरा मन भरा हुआ है, कहीं ना कहीं जाएंगे तो वो चीज़ अच्छी लगेगी, तुरंत मन करेगा कि नहीं यार ये तो समझ गए, तो ये चीज़ होता है। शून्य अपन कभी नहीं हो सकते, उसका मन बंद नहीं रह सकता।
कभी भी नहीं रह सकता, ठीक है। खाली मन में इच्छाओं का फैसला रहता है तथा इच्छाओं का विरोध तो लोभ को जीतता है। समझ में आया? खाली जब मन होता है तो इच्छा करती है, और इच्छा करती है तो इसका मतलब हम लोभ लालच जो है उसमें, तो इच्छाओं का विरोध अगर करेंगे तब तो अपन लोभ को जीत जाएंगे, ठीक है। तो लोभ जीतेगा मतलब इंसान हार जाएगा। मन को बालात बंद करना हठ योग है। हठ योग जो हठ योगी जो होते हैं, हठ योग वो मन पे काबू कर सकते हैं। अतः मन को बालात रोकने का या मन की बात नहीं सुनने की अपेक्षा हमें उसकी बात सुननी चाहिए। हाँ, ऐसी बात नहीं कि इच्छा ही नहीं हो, इंसान जब इच्छा ही नहीं हो तो फिर वो कुछ नहीं करेगा। आज आप क्यों पढ़ रहे हो? आपका मन है कि मुझे एक अच्छा ऑफिसर बनना है या फिर बिजनेस करना है या फिर डॉक्टर बनना, कुछ भी, मतलब आपकी जो भी माइंड में सोच रखा है, अगर मन ही नहीं होगा तो आप आई ए एस आर एस कैसे बनोगे? आपका मन है इसलिए आप कर रहे हो, तो मन तो होना चाहिए, उसकी सुननी चाहिए, उससे मनमानी छूट नहीं देनी चाहिए। बस ऐसा नहीं कि ये भी कर लो वो भी कर लो, वो नहीं। हाँ, मन को छूट देनी चाहिए, लेकिन ऐसी भी नहीं बिल्कुल शून्य हो जाओ। शून्य तो परमात्मा हो सकते हैं क्योंकि वो तो परमात्मा है। इंद्रियों को वश में रखना चाहिए, बस कंट्रोल करो। जैसा कि नमक जीरा लेके आना था तो नमक जीरा लेके आए कौन? अपन जो चैप्टर पढ़ेंगे भगत जी। वो चीज़ जो चीज़ चाहिए तुरंत गए लेके आ गए, बस बात सेट। मार्केट सदस्य अच्छी बात है, हमें क्या करना उससे। लेखक पड़ोस में रहने वाले एक भगत जी का उदाहरण देते हैं, ठीक है। वे चूर्ण बेचते थे। भगत जी क्या करते थे? चूर्ण। चूर्ण जानते हो ना, जैसे अपने दादाजी नाना चूर्ण वगैरह लेते हैं कि पेट दर्द नहीं होगा वगैरह वगैरह, जो भी पाचन के वगैरह सब। तो वे इस काम में प्रतिदिन छः आने से ज़्यादा कमा नहीं कमाते थे। छः आने कमा, छः ज़्यादा कभी नहीं कमाया। उसकी जैसे ही छः आने कम जाते, मतलब उनका चूर्ण बहुत फेमस था, प्रसिद्ध था। वे खुद काफ़ी लोकप्रिय थे। वे चूर्ण न तो व्यापारियों को बेचते थे और न ही पैसे पैसे की ऑर्डर देते थे। भाई ऐसा नहीं कोई बड़े बड़े बिजनेसमैन को बेचते थे, नहीं, सिर्फ छः आने की कमाई करते। छः आने का मतलब उस टाइम पर छः आने, तो छः आने की कमाई करते, जैसे जैसे सौ आने का मतलब एक रुपया होता है, ऐसा माना गया है। पच्चीस पैसे की चवन्नी, पचास पैसों की अट्ठानी, वैसे तो छः आने जैसे कमा लेते। ना तो कोई बिजनेसमैन के उससे कॉन्टैक्ट था उनका, ना कोई ऑनलाइन ऑर्डर वगैरह ऐसा कोई पैसे की ऑर्डर करते थे कि मेरे से मतलब ले जा सकते हो, ऐसा कुछ भी नहीं था, ठीक है। नियत समय पर पेटी लेकर चूर्ण बेचने आते और छः आने की कमाई होते ही बाकी चूर्ण जो बचता ना वो सब बच्चों को मुफ्त में दे देते। बस उनको छः आने की कमाई होनी, छः आने जैसे आ गया, बस बाकी जो बचा सब मुफ्त में रेवड़ी बांट देते, मुफ्त में बांट देते। इस तरह भगत जी पर बाजार का जादू कभी नहीं चलता, क्योंकि उन्हें वो लालच में पड़े ही नहीं कि मुझे नहीं टेंशन भाई, नो। पैसे की व्यंग्य शक्ति लेखक बताता है कि पैसे की व्यंग्य शक्ति बहुत कठिन होती है। हालांकि पैसे का जो व्यंग्य करना बहुत मुश्किल होता है। कि मैं पैदल चलने लगा तो पास ही से धूल उड़ाती हुई एक मोटर गुजर गई, मेरे पास से गाड़ी गई। जैसे अपन भी देखते हैं कभी कभी हम पैदल चलते हैं, कार पास जाती है तो उसके पीछे मिट्टी उड़ती है, तो वैसे ही ऐसा लगा कि वह मुझ मुझ पर यह व्यंग्य करके निकल गया कि तुमने मोटर वाले माँ बाप के घर में जन्म क्यों नहीं लिया।
ठीक है, वरना तू आज मिट्टी में नहीं भरता, मेरे तू भी मेरे पास से निकल जाता। ये व्यंग्य शक्ति अपने सगों के प्रति भी कृतज्ञ डालती है। सगों का मतलब अपने जो रिलेटिव, अपने जो खास है, उनके प्रति भी कृतज्ञ बना डालती है। पर कैसे कैसे कि मेरे जैसे अपन इस ऐसी बात देख के अपन क्या करते हैं, अपने माँ बाप को कोसते हैं कि मैं क्यों आपके घर में जन्म लिया, मैं गरीब। अरे भाई ये गलत थोड़ी है। आपने बात सुनी होगी कि गरीब घर में पैदा होना कोई गलत चीज़ नहीं है, लेकिन गरीब ही मर जाना ये आपकी, कहते हैं ना कि आपकी गलती है, क्योंकि आप गरीब घर में पैदा हुए, कोई बात नहीं, यह कोई बड़ी बात थोड़ी है। अब आप वापस मरे जब तक गरीब ही रह गए, इसका मतलब आप निकम्मे हो, निठल्ले हो, कुछ ही काम करने के योग्य नहीं हो। वरना आप में अगर दम होता तो आप अमीर बन जाते, अपने पेरेंट्स को कुछ दिखा देते, वो चीज़ है। तो गरीब घर में पैदा होना कोई बड़ी चीज़ नहीं है, गलत चीज़ नहीं है। परंतु अपन क्या करते हैं कि हाँ ऐसी बात सुन के अपने अपने सगों को क्या करते हैं, कोसते हैं कि आप ऐसे और ऐसे हैं, ठीक है। सगों मतलब अपने पेरेंट्स को, अपने सगों को। परंतु उस चूरन वाले भगत जी के सामने ये व्यंग्य शक्ति पानी पानी हो जाती है। कैसे कि भगत जी एक्चुअल में एक बाजार में जाते हैं, चांदनी चौक में जाते हैं जो दिल्ली के अंदर है। उनकी आंखें खुली रखते हैं। आंखें खुली का मतलब ऐसा नहीं आंख बंद के निकल रहे हैं, आंखें खुली है, बिल्कुल मार्केट को देखते हुए जा रहे हैं और मार्केट को देखते हुए जा रहे हैं कि और किसी फैंसी स्टोर पर नहीं रुकते, कहीं पर भी नहीं रुकते, सीधे पंसारी की दुकान का मतलब है जहाँ चाय चीनी ये सब सामान मिलता है, नमक, सीधे पंसारी की दुकान पर जाते हैं, दो चार काम की चीज़ें लेते हैं और चुपचाप वापस लौट जाते हैं। बीच में खूब फैंसी स्टोर आते हैं, मार्केट आते हैं, कपड़ों की शॉप आती है, कोई टेंशन नहीं लेना उनको, चाहिए नहीं। उनके लिए चौक बाजार की सत्ता तभी तक है जब तक वहाँ काला नमक और जीरा मिलता है, क्योंकि चूर्ण बनाने के लिए काला नमक और जीरा चाहिए उनको। ये चीज़ अगर मिलती है तो वो मार्केट इनके लिए उपयोगी है, वरना वो मार्केट शून्य है इनके लिए। समझ में आ गई? तो उसके बाद तो चांदनी चौक का आकर्षण उनके लिए व्यर्थ है, बिल्कुल कोई मतलब ही नहीं। अगर ये चीज़ मिल गई दैट्स इट, बस। तो ठीक है, तो लेखक बताता है कि वही मनुष्य बाजार को सार्थकता देता है जो जानता है कि वह क्या चाहता है, जो अपनी परचेजिंग पावर मतलब क्रय शक्ति, खरीदने की पावर, परचेजिंग पावर के गर्व में रहते हैं, कंट्रोल में रहते हैं, वे बाजार की व्यंग्य शक्ति अर्थात सॉरी यहाँ गर्व का अलग है, ईगो में वो बाजार को शैतानी की शक्ति देते हैं। यहाँ गर्व का मतलब कंट्रोल नहीं है भाई, गर्व का मतलब घमंड कि वो चाहे नहीं मत यह भाई देखना इतना खरीद लाऊंगा वो खरीद लाऊंगा, अगर वो करेगा तो वो बाजार को शैतानी शक्ति देते हैं। विनाशक शैतानी का मतलब है कि जरूरत ही नहीं थी, बेफिजूल खर्ची, ठीक है, ऐसी पावर देते हैं। और वे लोग बाजारूपन मतलब कपट ज़्यादा बढ़ाते हैं कि मेरे पास तो वो है, मेरे पास तो वो और मैं ये कर दूँ वगैरह, ठीक है, ऐसा कपट बढ़ाते हैं तथा सद्भाव घटाते हैं। सद्भाव तो घटेगा, उनके अंदर घमंड होगा, कोई गाड़ी लेकर निकलेगा तो मेरे पास बीस लाख की गाड़ी, तीस लाख की गाड़ी, तो घमंड होगा उसमें। या फिर ऐसे कह देगा मेरे पास इतना महंगे महंगे कपड़े हैं, मेरे पास वॉच है, मेरे पास वो है, कोई मतलब के नहीं है। ऐसे ऐसे बाजार मानवता की विडंबना है मानवता के लिए, और ऐसा बाजार का पोषण करने वाला अर्थशास्त्र सरासर औंधा, मायावी और अनीति शास्त्र माना गया है, ठीक है। तो बहुत ही शानदार चैप्टर आई थिंक, ये पूरी समरी आपको समझ में आ गई। इस पूरी स्टोरी को याद कर लेना और लास्ट में भगत जी वाली बात को बिल्कुल दिल में उतार लेना कि किस हिसाब से हमें मार्केट के इस माया जाल में नहीं फंसना है, चकाचौंध में नहीं फंसना है, किस हिसाब से जो भगत जी कैसे अपना कंट्रोल करते हैं खुद पर, जो चीज़ चाहिए चुपचाप चाहिए वो चुपचाप लेके आ गए, that's it, कोई मतलब नहीं है। तो बहुत शानदार चैप्टर है, इस सारांश आप पढ़ लो आप। फिर मॉर्निंग में चार बजे जो क्लास होगी आपकी, उसमें अपन पढ़ लेंगे पूरी व्याख्या और फिर पढ़ लेंगे अपन प्रश्न उत्तर, ठीक है, ओके।